Hello everybody, Sandeep here again. B I M technology, ये B I M technology है क्या, उसके बारे में विस्तार से आज के दिन हम लोग डिस्कस करते हैं। पहले तो B I M technology थी नहीं, ये इन्वेंट क्यों हुई, कैसे हुई, क्या हुई, उसके बारे में थोड़ा सा पता लगाते थे। सबसे पहले engineering ड्राइंग, ये जो सब्जेक्ट है वो अपने engineering के अंदर था। अगर आप देखेंगे फर्स्ट ईयर engineering में सारे सब्जेक्ट्स लोगों को रहता है, आप सिविल हो, इलेक्ट्रिकल हो, मैकेनिकल हो, सारे लोगों को ये सब्जेक्ट रहता है। तो ये सब्जेक्ट्स के अंदर कोई भी मशीनरी है, बिल्डिंग है, हाई राइज बिल्डिंग है, लो राइज बिल्डिंग है, टनल है, हार्बर है, पोर्ट्स है, जो भी है, उसके ड्राइंग्स निकलते हैं। प्लान, एलिवेशन, सेक्शंस, ये सारे ड्राइंग्स उसके अंदर निकलते हैं और वो जो साइट पे कंस्ट्रक्शन करने के लिए लगते हैं। तो सबसे पहले ड्राफ्टिंग के ऊपर जो वाइट कलर का एक बड़ा सा शीट आता था कॉलेज में, उसके ऊपर ड्राफ्टर से हम लोग शीट्स बनाते थे फिजिकल लाइंस के हिसाब से। तो उसमें काफ़ी सारे प्रॉब्लम, दिक्कत थी कि वो ड्राइंग्स वगैरह उसको डुप्लीकेशन कैसे करें, तो उसके लिए ब्लूप्रिंट का सहारा लिया गया। उसके बाद में क्या हुआ कि उसको स्टोरेज करने के लिए, वापस रीप्रिंट करने के लिए, ट्रांसफ़र करने के लिए, चेंजेस करने के लिए काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स थे। उसके लिए नया टेक्नोलॉजी आया, C A D, computer aided drawing. ये जो कैड ड्राइंग है, कैड ड्राइंग एकदम कमाल की चीज़ आ गया, यानी क्योंकि लेयर्स के अंदर, अलग अलग शीट्स के अंदर बहुत सारे drawings, editing, changes, revisions, cloud marks, hold, काफ़ी सारी चीज़ें उसके अंदर आ गई, एनोटेशंस। तो एकदम टेक्नोलॉजी जो है ड्राइंग ड्राफ्टिंग की जो है, ड्राइंग engineering ड्राइंग की जो टेक्नोलॉजी है वो एकदम से चेंज हो गई। इसमें टू डी कैड और three D CAD. Three CAD में तो लाजवाब काफ़ी सारी चीज़ें, perspective view, elevation view, sections view, आ, बहुत सारे चीज़ों का उसके अंदर आयाम, यानी टोटली रिवैम्प यानी चेंज हो गया। लेकिन अभी दिक्कत ये थी कि कैड तो कैड है, खाली लाइंस है, साइट के ऊपर लाइंस नहीं है। साइट के ऊपर एक्चुअल फिजिकल वॉल है, फिजिकल कॉलम है, फिजिकल आपका slabs, transfer girders, shear walls, foundations, ये वो सब है, क्वांटिटीज़ है, बी ओ क्यूज़, उसके ऊपर कॉस्ट है, कौन सा स्पेसिफिकेशन है, वो सब कुछ है उसमें। लेकिन कैड के अंदर इतनी सारी इंफॉर्मेशन डालेंगे तो कैड का ड्राइंग बहुत ही यानी इतना कॉम्प्लेक्स हो जाएगा कि कोई पढ़ ही नहीं पाएगा। उसके लिए नया टेक्नोलॉजी का इन्वेंशन आ गया जिसको बोलते हैं B I M, building information modelling. ये टेक्नोलॉजी कमाल की टेक्नोलॉजी। इनिशियली मैं जब दुबई में था उस टाइम पे मेरे को पता है कि टेक्नोलॉजी जैसे थोड़ी थोड़ी सी उभर रही थी, उसमें काफ़ी बग्स थे सॉफ्टवेयर के अंदर, it was a buggy software.
तो मज़ा नहीं आता था करने के लिए। थोड़े करते थे शेयर, अगर सपोज स्टेयर के ऐसे जा रही है, वो मॉडलिंग करते करते पसीने निकलते थे। तो इसके लिए BIM technology थोड़ा उभरने के लिए टाइम लगा, क्योंकि software technology plus engineering drawing plus building या जो भी आपका आर्किटेक्चरल अलग अलग फीचर्स है, आर्किटेक्चर के अंदर स्ट्रक्चर भी रहता है, एम ई पी भी रहता है, प्रोसेस भी रहता है, एनवायरनमेंटल भी रहता है, I T भी रहता है, फायर, फसाड, काफ़ी सारी चीज़ रहती है। तो उसके अंदर डालने के लिए बहुत सारे प्रॉब्लम्स आ रहे थे। तो धीरे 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 क्या हुआ, उसके अंदर वो टेक्नोलॉजी इन्वेंशन हो गई, चालू हो गई। जैसे इन्वेंशन हो गई, लोगों को पता चल गया एक्चुअली काफ़ी सारा यूज़ तो हो रहा है। तो उसके लिए काफ़ी सारे जो आयाम हैं, यानी काफ़ी सारे उसके अलग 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 टाइप के पोस्ट निकलने चालू हो गए। सबसे पहले जो होता है तो बिम इंजीनियर या BIM मॉडलर बोल सकते हैं, बिम मॉडलर, फिर बिम इंजीनियर, उसके बाद में बिम कंसल्टेंट भी रहता है, बिम कोऑर्डिनेटर रहता है, बिम मैनेजर रहता है, बिम डायरेक्टर रहता है। तो अलग अलग टाइप के, क्योंकि बिम जरूरी हो गया बिल्डिंग डिजाइन के लिए, इसके लिए ये सारे पोजीशंस पोस्ट चालू हो गए। अनफॉर्चुनेटली इन इंडिया, भारत में ये अभी भी इतना पॉपुलर है नहीं, होना चाहिए लेकिन इतना पॉपुलर है नहीं। छोटे छोटे प्रोजेक्ट्स जो रहते हैं वो अभी भी कैड के हिसाब से चल रहे हैं। जैसे कुछ नया टेक्नोलॉजी आता है, पुराने टेक्नोलॉजी के अंदर भी काफ़ी सारे लोग काम करते रहते हैं, वैसे ही नया टेक्नोलॉजी अडॉप्शन जो है बहुत सारे टॉप कंसल्टेंट जो है ऑलरेडी अडॉप्ट कर चुके हैं, इंक्लूडिंग अस। बट नए नए जो लोग हैं उसके अंदर अभी तक अडॉप्टेबिलिटी नहीं हो पा रही उनकी। दूसरी ये चीज़ है कि सॉफ्टवेयर कॉस्ट भी जो है वो कंपैरेटिवली काफ़ी हाई है। थर्ड चीज़, जो सीखने वाले लोग हैं वो भी एक्सपेक्टेड सैलरीज बहुत ज़्यादा करते हैं। तो ये सारी चीज़ों का, दिक्कतों का सामना अभी भी लोगों को लग रहा है। लेकिन उसके जो लॉन्ग टर्म बेनिफिट्स है प्रोजेक्ट्स के, वो गवर्नमेंट ने, जैसे गवर्नमेंट ऑफिसेस, जो सैंक्शनिंग अथॉरिटीज़ है, काफ़ी सारे लोगों ने उसको धाप लिया, समझ लिया और उसके लिए एक जी आर बनाया। जी आर यानी क्या रहता है कि एक गवर्नमेंट का रूल बना दिया। जैसे मुंबई म्युनिसिपैलिटी में वो already it is there in the completely fast track process. ये जी आर यानी ये रूल ये ऐसे हो गया कि जो पहले म्युनिसिपैलिटी के अंदर जो ड्राइंग आता है वो ड्राइंग आपको हैंड ड्राफ्टिंग ड्राइंग नहीं चलेगा, कैड ही चलेगा। तो कैड ड्राइंग चेक करने के लिए मैन उसके लिए दो पासिंग के प्लान रखते हैं। एक जो मैनुअल है, अभी भी मैनुअली चल रहा है, दूसरा जो है वो ऑटो कैड का प्लानिंग है। ऑटो कैड का जो है, जो सॉफ्टवेयर बेस्ड, उसके लिए दो टाइप के सॉफ्टवेयर है। एक रहता है auto D C R and pre D C R.
सबसे मेरी पहली कंपनी थी सॉफ्टेक इंजीनियर्स प्राइवेट लिमिटेड, वो इन इन, इन टू ये दो सॉफ्टवेयर के पायोनियर माने जाते हैं। यानी वो सॉफ्टवेयर खटक करके, यानी पूरा सॉफ्टवेयर को स्कैन करके पूरा उसका एनालिसिस कर देता है कि ये ये रूल के अंदर ये बिल्डिंग बैठ नहीं रही है, ये ये एफ ए आर या एफ एस आई रेशो है, फ्लोर एरिया रेशो या फ्लोर स्पेस इंडेक्स, उसके अंदर ये ये रूल्स के अंदर ये बैठ रही है, ये नहीं बैठ रही है। तो ग्रीन कलर के या रेड कलर के ऐसे फ्लैग्स आपको दिखाई देते हैं कि ये ये चीज़ आपको आप सुधारो, फिर हम लोग आगे में बात कर सकते हैं। तो जो आर्किटेक्ट रहता है उसको पता चल जाता है कि मुझे मेरा ये आर्किटेक्चर प्लानिंग तो फ्रीज हो गया, लेकिन ये कंप्लायंसेस के अंदर, बिल्डिंग डिजाइन के कंप्लायंस के अंदर तो बैठ नहीं रहा है। तो उसके लिए auto D C R, pre D C R करके कैड के स्कैन करने वाले सॉफ्टवेयर आ गए थे। अभी आगे अभी नेक्स्ट फेज में हम जा हम लोग जा रहे हैं जिसको बोलते हैं थ्री डी या BIM Technology के अंदर। सेम कंपनी जो है वो डेवलप कर रही है BIM के अंदर, यानी आपको ऑटोकैड का फाइल नहीं देना है, वहां पे रेविट का फाइल या जो भी BIM का सॉफ्टवेयर आप यूज करेंगे उसका फाइल आपको उधर देना है। तो उसके अंदर देखिए कैड ड्राइंग में क्या होता था ना, काफी सारे लोगों को लालच भी था कि थोड़ा सा स्केल कम करते हैं, फिटिंग आउट कर देते हैं, थोड़ा एडजस्टमेंट करेंगे, थोड़ा <clears throat> ऐसे इधर उधर पैसा दे के ये करके करप्शन भी होता था। लेकिन BIM सेक्टर के अंदर वो पॉसिबल नहीं है boss, because everything is there with the scale, to the scale. And उसके चलते हुए गवर्नमेंट को पता चल गया, काफ़ी सारे गवर्नमेंट ऑफिसेस को या जो जी आर बनाती है, जो लोकल अथॉरिटीज़ के रूल्स बनाती है, कोड्स बनाती है, वो अथॉरिटीज़ को पता चल गया कि यही टेक्नोलॉजी अडॉप्शन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मुंबई में बेसिकली सबसे पहले ये अडॉप्टेशन जो टेक्नोलॉजी का इम्प्लांटेशन हो गया। एंड सिमिलरली जैसे पहले मुंबई में auto D C R, P D C R हो गया, अभी सारे बहुत सारी म्युनिसिपैलिटीज़ में उसका कॉपी पेस्ट हो गया क्योंकि वो सक्सेसफुल हो गया। सिमिलरली ये BIM Technology जो है पूरे गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में अगर आपका प्लान उसके अंदर है नहीं तो आपका बिल्डिंग सैंक्शन ही नहीं होगा, वहां तक आ गया है। तो आप समझिए, और ये जो रूल है वो नाटो कंट्रीज में, यू एस में और कनाडा में, ऑस्ट्रेलिया में, काफ़ी सारे कंट्रीज में ऑलरेडी है। जो इंडिया में आ रहा है वो थोड़ा धीरे आ रहा है। इसके लिए काफ़ी सारे लोग जो है, जो सिविल इंजीनियर्स बन के BIM Technology में जाते हैं, उनको जॉब मिलने का आस, एकदम आसान तरीका रहता है कि BIM का थोड़ा आपको two D, three D, four D, five D, six D तक आ गया या सेवन डी तक आ गया या मिनिमम टू डी और थ्री डी तक आ गया तो भी उनका काम बन जाता है।
लेकिन इन डेप्थ नॉलेज उसके अंदर होना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आप बिम मॉडलर के अंदर ही फंसे रहोगे। तो BIM modeller, BIM engineer, BIM coordinator, BIM manager और बिम डायरेक्टर, ये पांच पोजीशंस रहती है बिम के अंदर आपका जो करियर है वो बनाने के लिए। इसके हायर हायर लेवल्स के यानी बिम इंजीनियर जो है वो या बिम मॉडलर जो है वो एकदम छोटा सा, I mean उसको खाली मॉडलिंग का पता है। बिम engineering यानी engineering सेंस रहेगा उसको। बिम कोऑर्डिनेटर यानी आर्किटेक्ट्स, इंजीनियर्स यानी स्ट्रक्चरल इंजीनियर्स या प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर्स, क्लाइंट्स, कॉन्ट्रैक्टर्स, काफ़ी सारे कॉन्ट्रैक्ट, उनका सारा कोऑर्डिनेशन का काम इसके अंदर रहेगा। बिम मैनेजर यानी पूरा चीज़ मैनेज करेगा, किसको कौन कौन सा बिम जो एम ई पी वाला है वो स्ट्रक्चर को यानी टच नहीं कर सकता है, जो स्ट्रक्चर वाला है वो आर्किटेक्चर के जो लेयर्स रहते हैं या मॉड्यूल्स रहते हैं उसको टच नहीं कर सकता है। तो ये बिम मैनेजर के अंदर रहता है। BIM coordinator and BIM director, director यानी कंप्लायंसेस के अंदर, यानी क्लैश डिटेक्शन हो गया, ये हो गया, वो हो गया, काफ़ी सारी चीज़ें उसके अंदर आ जाती हैं। उसका बी ओ क्यू निकलता है ऑटोमेटिकली, क्वांटिटीज़ निकलती है बी ओ क्यू, फिर कॉन्ट्रैक्ट्स मैनेजमेंट, टेंडर मैनेजमेंट, फिर आ, उसका फाइनेंस मैनेजमेंट, यानी फाइनेंस के प्लिंथ के अंदर first slab, second slab, third slab के अंदर कितना खर्चा होगा, खर्चे के अंदर आपको कितना पैसा रेडी रखना है, वो नहीं रखा तो कैश फ्लो के अंदर क्या क्या फ़र्क आएगा, I R R ratio कितना होगा, M R R R ratio, X R R ratio, यानी ये अलग अलग टाइप के जो इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न है, कैश फ्लो रेशोज है या फाइनेंस मैनेजमेंट के जो भी ग्राफ्स निकलते हैं वो सारे इनपुट क्रेडिट, जो इनपुट उसका जो डाटाबेस है वो बी I am के तरफ से उधर जाएगा। तो B I M management, B I M जो टेक्नोलॉजी है, it it is playing a vital important role in the case of project management also. Project management के लिए भी B I M technology बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है, क्योंकि वो डाटाबेस यानी वो बैक एंड का काम करती है। जैसे सॉफ्टवेयर को फ्रंट एंड रहता है, बैक एंड रहता है, वैसे ही प्रोजेक्ट मैनेजमेंट को फ्रंट एंड यानी एक्सेल, पावर पॉइंट, वर्ड, यानी यही फ्रंट एंड रहेंगे, लेकिन बैक एंड उसका ये सारा चीज़ आपको बैक एंड के अंदर रहेगा। बिम आर्किटेक्चर मॉडल है, स्ट्रक्चरल मॉडल है, एम ई पी का मॉडल है, उसकी क्वांटिटीज़ है, स्पेसिफिकेशंस है, रेट्स है, कंप्लायंसेस है, और क्लैश डिटेक्शन की एक दूसरे के साथ कंप्लाई यानी अच्छी तरीके से जा तो रहे ना, कोई किसी को डैमेज तो नहीं कर रहा है, यानी कॉलम और बीम के बीच में ही उधर से ही एक पाइपिंग का डक्ट निकल रहा है, ऐसे तो नहीं हो रहा है। तो ये सारी चीज़ आपको उधर से पता चलती है। तो सिविल इंजीनियर्स को अगर B I M technology और प्रोजेक्ट मैनेजमेंट ये दोनों चीज़ आ गया, काफ़ी सारे लोग क्या बोलते हैं कि बिम सीखेंगे, रेविट सीखेंगे, ये सीखेंगे, वो सीखेंगे। B I am के सॉफ्टवेयर सीखने से खाली B I am modeller बने रहोगे या ज़्यादा से ज़्यादा B I am engineer तक जा सकते हो, लेकिन उसके आगे के आगे के जो आयाम है, उसके आगे की जो यात्रा है वो आपकी सीमित हो जाएगी। आप एक खाली सोफिस्टिकेटेड ड्राफ्ट्समैन रहेंगे। इससे ज़्यादा अच्छा अगर आपने project management की भी कुछ चीज़ें सीखी तो आपको स्टार्ट से लेके एंड तक पूरा modelling, designing, coordination and execution का आपको पूरा समझ में आ सकता है। तो ये सारी यात्रा जो है वो B I M engineer के लिए बहुत अच्छी और बहुत ही लाभदायक है। From the finance point of view, आपका पैसा, आपका जो रुतबा है, आपका पोजीशन है, पोस्ट है, वो भी अच्छी तरीके से आ सकती है। क्योंकि अगला जो फेज़ है, जैसे क्या ड्राइंग ड्राफ्टिंग का हैंड का निकल गया, उसके बाद में आ गया कैड। अभी ये जो B I M का टेक्नोलॉजी है, नया नया टेक्नोलॉजी आप अगर आप अडॉप्ट करते हो तो आपका जो पोजीशनिंग है, आपका जो पोस्ट है, वो एकदम स्टेबल रहेगा। I hope you really like this particular video. If you like it, please give it a thumbs up. अगर आपको बहुत ही अच्छा लग गया तो subscribe the channel. Thank you very much. Bye bye.